जम्मू कश्मीर में अपने पार्टी उम्मीद्वार के समर्थन में चुनाफ प्रचार के लिए एक दिवसिये दौरे पर आये राहुल गांधी शीनगर पहुंचे और एक विशाल जनसभा को संबोधित किया। प्रेंद्र मोदी की मन की बात पर कटाक्ष करते हुए कहा कि वे मन की बात में बहुत कुछ बोलते हैं लेकिन काम की बात भूल जाते हैं। उन्होंने कहा कि अब पिये मोदी की मन की बात कोई नहीं सुनता। भाजपा बेरोजगारी को दूर करने और जम्मू कश्मीर में रा अधिकार छीन लिया गया और अब बाहरी लोग आपकी ओर से फैसले ले रहे हैं। राहुल बोले कई बार यूटी को राज्य में बदला गया है, लेकिन पहली बार किसी राज्य को यूटी में बदला गया है। उनकी पहली मांग राज्य का दर्जा दिलाना है। वे उन पर ऐसा करने के लिए दबाव डालेंगे। अगर वे ऐसा नहीं करते हैं, तो हम ऐसा करके दिखाएंगे। राहुल ने लोगों को भरोसा दिलाया कि राज्य का दर्जा वापस दिलाने के अलावा, वे हर परिवार को 25 लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा देंगे और हर परिवार को 11 किलो चावल देंगे। भारत गठ बंधन ने उन्हें मनोवैज्यानिक रूप से खत्म कर दिया है। हमने यह प्यार से किया है। पीएम 56 एंच के सीने से बात करते थे और अब उन्हें वही करना पड़ रहा है जो विपक्ष चाहता है। उन्होंने कहा मैं उन्हें लोग सभा में बहुत करीब से देखता हूँ जबकि लोग उन्हें टीवी पर देखते हैं। उनकी बॉडी लैंग्विज पूरी तरह बदल गई है और यह भारत गठ बंधन मुम्किन हुआ है। उन्होंने जम्मू कश्मीर के शासकों के रूप में बाहरी लोगों को आम लोगों की इच्छाओं को ठेस पहुचाने के लिए भाजपा की आलोचना की उन्होंने कहा कि लिफ्टिनेंट गवर्नर राजा हैं जो यहां के लोगों की इच्छा के खिलाफ शासन कर रहे हैं। उन्हें नहीं पता कि लोग क्या चाहते हैं, किस तरह के विकास की जरूरत है। उन्होंने लोगों से आग रह किया कि जहां भी NC उम्मीदवार हैं, मैं चाहता हूं कि हर कॉंग्रेस कार्यकरता उन्हें वोट दे और जहां भी कॉंग्रेस उम्मीदवार हैं, NC कार्यकरता उन् राहुल गांधी को सुनने के लिए आज हजारों लोग शाल्टेंग में एकत्र हुए थे लोगों ने कहा कि हमें विश्वास है कि राहुल भविश्य हैं और बदलाव ला सकते हैं और हमारे मुद्दों को हल करने की क्षमता रखते हैं उन्होंने कहा कि वह हिंदू-मुस्लिम में भेधभाव नहीं करते हैं वह सभी के साथ एक जैसा व्यवहार करते हैं इसलिए हम उनका समर्थन करने के लिए यहां हैं और हमारा वोट जो हमारी शक्ती है बदलाव लाएगा पिछले दस साल से जहां भी नरेंद मोधी जी जाते हैं जहां भी बीजेपी के लोग जाते हैं वो नफरत फिलाते हैं भाई को भाई से लडाते हैं, एक धर्म को दूसरे धर्म से लडाएंगे, एक भाशा को दूसरी भाशा से लडाएंगे, एक स्टेट के लोगों को दूसरे स्टेट से लडाएंगे, और पूरे देश में इन्होंने नफरत फिलाया है, नफरत का जवाब नफरत से नहीं दिया लोग जानते हैं कि नफरत को महबबत ही काट सकती है नफरत को नफरत नहीं काट सकती है यह आप लोगों का इतिहास है यह आप लोगों की सोच है यह आप लोगों का कल्चर है अब मैं आपकी तरफ से राहुल जी को यहां से जो इनने कहा अपने जज़बात बताए अपना रिश्टा बताया, खून का रिश्टा बताया, प्यार का रिश्टा बताया, आप लोगों की तरफ से इनको जो हमारे कश्मीरी भाई अदूरे है उनको मैं पूरा यहां से कश्मीरी बना के भेज रहा हूँ झाल झाल